आप सभी का स्वागत है UP Academy for Civil Services में। पीईटी 2022 का पेपर शिफ्ट हो गया है, वो अब अक्टूबर में 15-16 अक्टूबर में चला गया है। ठीक है, तो आप में से बहुत सारे ऐसे बच्चे होंगे जो कि अब सोचेंगे यार अब रिलैक्स हो जाओ, आराम आराम से पढ़ेंगे, धीरे धीरे से करेंगे, और ऐसे वो सोचते रहेंगे कि फिर पेपर बचेगा, वो एक अक्टूबर तक ऐसा ही सोचते रहेंगे। फिर आखिरी के पंद्रह दिन में वो क्या करेंगे, पढ़ाई स्टार्ट करेंगे, बहुत दम लगा देंगे। पंद्रह दिन में उन्होंने सोचा है कि मैं पूरा बीस घंटे पढ़ के पूरा टॉप कर जाऊँगा, फिर उनके नंबर आते हैं sixty nine, seventy, seventy one, फिर वो दुखी होते हैं। कुछ ऐसे भी बच्चे हैं, मैं सिर्फ प्रयागराज की बात करूं तो 20 डिजिटल लाइब्रेरी मेरे जानकारी में है जिनमें 10 से 12 बच्चे डेली 8 से 10 घंटे पढ़ रहे हैं और वो खून पसीना एक करके फ़ोन अलग रख के पढ़ रहे हैं, मेहनत कर रहे हैं। मेरी बात का विश्वास करिए, वो वही बच्चे हैं जिनके 80 नंबर आते हैं, 85 नंबर आते हैं, 100 नंबर तक आ जाते हैं आने वालों के। ये वही बच्चे हैं जो कि जब टेक्स्ट बुक में एग्ज़ाम देते थे तो जिनका 90 प्लस आता ही आता था। ठीक है, उन बच्चों का जो कि आज भी पढ़ रहे हैं, कल भी पढ़ रहे हैं, ऐसे वो अगले दो महीने तक डेली 8 से 10 घंटा पढ़ेंगे और उनके मार्क्स फिर आएंगे 80, 85, 90। वो कंप्लेन नहीं करेंगे, वो अगले एग्ज़ाम की अगले दिन से फिर से तैयारी करना शुरू कर जाते हैं। इसमें ये कहीं नहीं आ जाता कि कोई गवर्नमेंट को गाली दे कि ना दे, गवर्नमेंट के खिलाफ जाए कि ना जाए, एग्ज़ाम को ब्लेम करे। इसको कहते हैं प्रैक्टिकल बनना। और कोई बात नहीं, आपको अगर लगता हो कि यार ठीक है एग्ज़ाम से कुछ नहीं होगा तो मत करिए। अपने आप में एक माइंड में डिसीज़न तो बनाइए, भाई मुझे एग्ज़ाम देना है, मैं डेली 5 घंटा पढ़ूंगा। ये कसम खा लीजिए कि मैं डेली 5 घंटे पढ़ूंगा। ठीक है, नकल का मैंने कभी समर्थन नहीं किया कि नकल हो जाए, ये हो जाए, लेकिन मैं आपको एक बात बताऊं, मुझे अपने आप पे विश्वास है। फिर मुझे फ़र्क नहीं पड़ता कि 100 में मेरे 85 आ जा रहे हैं, तो फिर मुझे फ़र्क नहीं पड़ता कि आपके 74 आ रहे हैं कि 75 आ रहे हैं, मुझे एक सीट चाहिए बस, दैट्स ऑल. समझ रहे हैं कि नहीं? मेरी बात बहुत साफ भाषा में समझिए, अगर आप समझ पा रहे हैं तो मैं आपको डिमोरलाइज ना करके मैं सिर्फ आपको एक प्रैक्टिकल इंसान बनाने की कोशिश कर रहा हूँ। अगर आपको तब भी ना लगे तो मैं आपको एक बात बताता हूँ, ठीक है, मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, आप अनसब्सक्राइब कर दीजिए करना हो, ठीक है। लेकिन मैं आपको बता रहा हूँ कि अभी यूपी पीसीएस 2021 का अपना एक घटना बता रहा हूँ। अभी 2021 का मेंस कैंसिल हो गया, उसका प्री का रिजल्ट फिर से आएगा। तो जिन लोगों ने इंटरव्यू दिया है वो जानते होंगे, सब वहाँ कोर्ट लोक सेवा आयोग के आगे खड़े थे, तो अध्यक्ष खुद निकल के आके कहता है कि मैं आपके साथ हूँ। तो मैं इसलिए आपसे कह रहा हूँ कि देखिए, चीज़ें गलत को मैं समर्थन नहीं कर रहा हूँ, लेकिन जो अच्छी चीज़ें हैं उनकी ओर ध्यान देना शुरू करिए। समझ रहे हैं कि नहीं? आपको चीज़ें गलत लग रही हैं, मैं ये नहीं कह रहा हूँ, एग्ज़ाम कैंसिल होना होता है तो 3 से 4 दिन एक हफ्ते में कैंसिल हो जाता है। अब अगर नहीं हो रहा है तो रोते रहिए, रोते रहिए, खूब इधर उधर करते रहिए, मुझे पता है कुछ नहीं होगा, ठीक है। और अगर ऐसा करने से फ़ायदा हो जाए, मैंने एग्ज़ाम नहीं दिया लेखपाल का, लेकिन अगर मेरे गवर्नमेंट को सिर्फ कुछ कह देने से एग्ज़ाम कैंसिल हो जाए तो मैं कह दे रहा हूँ भैया मैं गवर्नमेंट के खिलाफ केस कर सकता हूँ, ये कर सकता हूँ, वो कर सकता हूँ, लेकिन इससे कुछ नहीं होगा।
ठीक है, ये भी मुझे पता है। तो मैं एक प्रैक्टिकल आदमी हूँ, तो मैं यही सोचूंगा कि अब मैं आगे कैसे बढ़ूँ। तो याद रखिए, डेली पढ़िए, आठ से दस घंटे पीटी एग्ज़ाम के लिए डेली पढ़ना स्टार्ट करिए। अगर आप पढ़ रहे हैं तो आपको फ़ायदा होगा, अगर आप नहीं पढ़ रहे हैं तो लास्ट में आप सिर्फ ब्लेम गेम खेलेंगे, तो वो आप सिर्फ खुद को जस्टिफाई करने की कोशिश करेंगे। ठीक है, बस यही सच है।